हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने चैनल studymaterial पे। फ्रेंड्स, हिस्ट्री स्टार्ट कर रहे हैं आज से, ठीक है। अब क्विक रिवीजन के साथ करेंगे। वन लाइनर क्वेश्चन सीरीज है, जिससे क्या है आपकी प्राचीन भारत, आधुनिक भारत और आपका मध्यकालीन भारत। हम कोशिश करेंगे बहुत ही जल्दी वन लाइनर क्वेश्चन के माध्यम से आपका कंप्लीट रिवीजन करा दें। आपके आने वाले KVS teaching non teaching exam के लिए इंपॉर्टेंट है, या फिर आपका कोई भी अन्य एग्जाम हो जहाँ पे आपकी हिस्ट्री पूछी जाए, INDIA GK आए, तो सभी के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगी ये चीज़ें। आज के इस वीडियो में हमने प्राचीन भारत का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है सिंधु घाटी हड़प्पाकालीन सभ्यता, इससे रिलेटेड जितने भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपके पिछले एग्जामों में बने हैं, हमने सारे क्वेश्चन यहाँ पे लेने की कोशिश की है, जिससे क्या है एक ही वीडियो में आपका ये वाला टॉपिक कवर हो जाए। वीडियो को कंप्लीट वॉच करना, चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इसी तरह से हम वन बाई वन करके सभी टॉपिक्स को एक एक वीडियो में क्लियर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। और ये जो सीरीज हमने स्टार्ट किया आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी, ठीक है। आपका एक प्रकार से रिवीजन हो जाएगा कंप्लीट हिस्ट्री का, तो ज़रूर फॉलो करें। वन लाइनर क्वेश्चन रहेंगे और कोशिश करेंगे इनमें भी थोड़ी थोड़ी चीज़ें हम एक्सप्लेन करते हुए चले, जिससे क्या है हमारा हिस्ट्री का जो सिलेबस है कवर हो जाए। फर्स्ट क्वेश्चन आपका, सिंधु कालीन सभ्यता में गोदीवाड़ा बंदरगाह किस नगर में था? तो ये लोथल में था। याद रखना है आपको, गोदीवाड़ा बंदरगाह हड़प्पा कालीन सभ्यता का महत्वपूर्ण स्थल, ये लोथल गुजरात में स्थित है, ठीक है। तो लोथल गुजरात में स्थित है और वर्तमान में जो गुजरात है वो अहमदाबाद में स्थित है, तो ये याद रखना है आपको, ये भी एग्जाम में पूछ लिया जा सकता है। और इसके अतिरिक्त कुछ चीज़ें और भी हैं जो हमको कहाँ से प्राप्त हुई हैं, यहाँ से हमको प्राप्त हुई थी आटा पीसने की चक्की के दो पार्ट, नालियों की अच्छी व्यवस्था हमको देखने को मिली थी यहाँ पे गोदीवाड़ा बंदरगाह में, ठीक है। उसी के साथ घोड़े की मिट्टी की मूर्तियां यहाँ से देखने को मिलती, सेलखड़ी की मोहरें, तो आपको याद रखनी है प्रमाण साक्ष्य भी हमको कहाँ से मिले थे, यहीं से मिले थे, गोदीवाड़ा बंदरगाह से। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। I hope कि आपको चीज़ें क्लियर हुई होंगी। इसी तरह से हम वन लाइनर क्वेश्चंस करेंगे और क्वेश्चन जो रहेगा उससे रिलेटेड चीज़ों को भी कवर करेंगे, जिससे क्या है आपका एक ही वीडियो में एक टॉपिक कवर हो जाए। सेकंड क्वेश्चन क्या है, हड़प्पा कालीन सभ्यता का कथन कालीबंगा कहाँ पर है? तो ये हनुमानगढ़ राजस्थान में है। कालीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले का एक प्राचीन और ऐतिहासिक स्थल माना जाता है, ठीक है। यहाँ सिंधु घाटी सभ्यता के महत्वपूर्ण अवशेष हमको मिले थे। कालीबंगा एक छोटा नगर है और यहाँ एक दुर्ग मिला था, ठीक है, दुर्ग मिला था। और साक्ष्यों में जो यहाँ पे प्रमुख साक्ष्य थे उनमें एक कांच की मिट्टी मिली, चूड़ियाँ देखने को मिली, ठीक है, सात अग्निकुंड कहाँ से मिले थे भाई, ये सब आपके हनुमानगढ़ राजस्थान, याद रखना है आपको। क्या क्या चीज़ें मिली थी यहाँ पे साक्ष्य की, हमको चूड़ियाँ मिली थी, ठीक है, सात अग्निकुंड, जूते हुए खेत यहाँ पे देखने को मिले थे, ऊँट की अस्थियाँ देखने को मिली। तो ये सारे साक्ष्य प्रमाण हमको यहाँ से प्राप्त हुए थे। तो याद रखना आपको, हड़प्पाकालीन सभ्यता का स्थल कालीबंगा कहाँ पे है, हनुमानगढ़ राजस्थान में है। और यहाँ पे जो साक्ष्य हमको प्राप्त हुए थे वो भी आपको याद रखनी है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। मोस्टली यहाँ से जो चीज़ें आएंगी इसी तरह से पूछी जाएंगी हड़प्पाकालीन सभ्यता से रिलेटेड, ठीक है। तो कि आपको जो आपके ये रहेंगे तो यहाँ से आपको कौन सा साक्ष्य प्राप्त हुआ गोदीवाड़ा से, ठीक है, आपकी कालीबंगा से कौन सा हड़प्पाकालीन सभ्यता, तो सारी चीज़ें आपको याद रखनी है, कहाँ से आपको कौन से अवशेष प्राप्त हुए थे, तो सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हड़प्पाकालीन स्थल बनावली की खोज किसके द्वारा की गई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये की गई थी रविंद्र सिंह विशिष्ट के द्वारा, याद रखना है। उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में इसकी तिहत्तर चौहत्तर में, ठीक है, इसकी खोज, इसको खोजा गया था किसके द्वारा? रविंद्र सिंह विशिष्ट के द्वारा, याद रखना है। और यह स्थान घग्गर नदी के किनारे हिसार फतेहाबाद हरियाणा में स्थित है, ठीक है। और यहाँ पे पाए जाने वाला जो मुख्य जो साक्ष्य है जो पूछा जाता है एग्जाम में, वो मिट्टी का हल है। कहाँ का भाई? बनावली, ठीक है, हड़प्पाकालीन स्थल बनावली। तो या, याद रखना है आपका, यहाँ का जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हो जाएंगी वो हो जाएगा मिट्टी का हल साक्ष्य, ठीक है, ये साक्ष्य है मिट्टी का हल। और याद रखना है या इसकी खोज किसने की थी? रविंद्र सिंह विशिष्ट ने की थी उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फाइव नंबर, भगवान नदी। देखिए ये भगवान नदी नहीं है, ठीक है, ये आपका भोगवा नदी है। कौन सी नदी है? भोगवा नदी है, तो ये ठीक कर लेना आप, ठीक है। भोगवा नदी के किनारे पाए जाने वाला प्रमुख हड़प्पाकालीन स्थल निम्न में से कौन सा था? तो यहाँ पे ऑप्शन तो है नहीं, वन लाइनर क्वेश्चन है, तो ये लोथल है, ठीक है, याद रखना आपको, हड़प्पाकालीन स्थल लोथल भोगवा नदी के किनारे स्थित है, याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने अभी आपको यहाँ पे बता दिए थे, लोथल नगर में आपको कौन कौन सी चीज़ें देखने को मिली थी, तो सेल खड़ी की मोहरें, ठीक है, घोड़े की मिट्टी की मूर्तियाँ हमको देखने को मिली थी। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इसलिए मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ, जिससे क्या आपको ये सारी चीज़ें याद हो जाएँ, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको जो प्रमुख साक्ष्य हैं आके आपको देखने को मिले थे। उसके बाद चलेंगे सिंधु घाटी सभ्यता का दक्षिण, दक्षिणतम स्थान कौन सा है, तो ये आपका दैमदाबाद रहेगा, ठीक है, ये आपका कौन सा रहेगा? दैमदाबाद रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। और देखो दैमदाबाद गोदावरी की सहायक नदी प्रवरा नदी के तट पर ये जो है गांव है, ठीक है, और ये आपका वहां पे स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सिंधु घाटी सभ्यता का दक्षिणतम स्थान कौन सा है, तो दैमदाबाद है। कौन सा, कौन सा है भाई आपका? दैमदाबाद है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सिंधु घाटी सभ्यता का दक्षिणतम स्थान कौन सा है, तो ये दमाबाद है, ठीक है, कौन सा है भाई आपका? दमाबाद है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका स्त्री के गर्भ से निकला हुआ पौधा साक्ष्य के रूप में किस सिंधुकालीन स्थल से मिला, ठीक है, ये ठीक कर लेना, सिंधुकालीन स्थल से मिला, तो ये मिला भाई हड़प्पा से। याद रखना है, अभी मैंने बताया था जो हड़प्पा है आपका महत्वपूर्ण स्थल है, ठीक है, सिंधुकालीन सभ्यता का जो सबसे महत्वपूर्ण स्थल है वो कौन सा है? हड़प्पा है, जो सर्वप्रथम खोजा गया था, ठीक है, याद रखना है। और इसे, इसको हड़प्पा को हड़प्पाकालीन सभ्यता कहा जाता है, ठीक है, इसी को आपको क्या कहा जाता है? हड़प्पाकालीन सभ्यता कहा जाता है। और सिंधुकालीन सभ्यता से कई महत्वपूर्ण साक्ष्य भी हमको मिले थे, ठीक है, आपको याद रखनी है कौन कौन से थे वो, पीतल का इक्का, मोहरे, ठीक है, ईंटें मिली थी, पौधे की मूर्तियां, और ये जो चीज़ यहाँ पे ना कांसे के दर्पण और स्त्री के गर्भ से निकले हुए पौधे की मूर्तियां, ये जो प्रमुख साक्ष्य है, ठीक है, ये भी हमको कहाँ से मिला था? हड़प्पा से मिला था। तो एग्जाम में इस तरह से साक्ष्य पूछ लिया जाएगा कि ये साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ, ठीक है, या फिर हड़प्पाकालीन से ये इनमें से बताइए कौन सा साक्ष्य प्राप्त नहीं हुआ या फिर कौन सा साक्ष्य प्राप्त हुआ, तो आपको ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए हड़प्पाकालीन सभ्यता से हमें कौन कौन से साक्ष्य प्राप्त हुए थे, ठीक है। मोहरें प्राप्त हुई थी, पीतल का इक्का, गाड़ी मिली थी, गड़े हुई ईंटें मिली थी, ठीक है, कांसे के दर्पण, स्त्री के गर्भ से निकला हुआ पौधा, ये सारी चीज़ें आपको हड़प्पा स्थल से मिली थी। और, और कुछ क्वेश्चंस में चीज़ें आएंगी तो वहाँ से क्लियर हो जाएंगी, है ना। तो हड़प्पा कालीन सभ्यता में सोने के उत्पाद केंद्र कहाँ थे? तो ये कर्नाटक में थे। कहाँ थे आपके? कर्नाटक में थे। सोने के उत्पाद केंद्र कर्नाटक में थे। हड़प्पाकालीन सभ्यता में सोने का उत्पादन क्षेत्र जो है उसके बाद हड़प्पाकालीन सभ्यता में सोने के उत्पादक केंद्र कहाँ थे? तो कर्नाटक में थे, ठीक है, याद रखना आपको, हड़प्पाकालीन सभ्यता में सोने का उत्पादन क्षेत्र आपका कर्नाटक में था, मैसूर कर्नाटक में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। हड़प्पाकालीन सभ्यता का क्षेत्र कितना था? तो तेरह लाख वर्ग किलोमीटर था, ठीक है, याद रखना है आपको, तेरह लाख वर्ग किलोमीटर था इसका क्षेत्रफल। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, सिंधु सभ्यता के लोगों द्वारा पूजे जाने वाला प्रमुख पुरुष देवता कौन था? तो ये आदि शिव थे, ठीक है, याद रखना आपको, कौन थे भाई? आप, आपके आदि शिव थे। सिंधु सभ्यता के लोग मातृदेवी व पशुपति शिव की पूजा करते थे। तो इसका जो आंसर रहेगा क्या हो जाएगा? आदि शिव रहेगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हड़प्पा कालीन सभ्यता के लोग किस धातु से अपरिचित थे? तो लोहा से अपरिचित थे, ठीक है, लोहे धातु से अपरिचित थे। बाकी जो परिचित थे सोने से परिचित थे, ठीक है, तांबा से वे परिचित थे, सीसा से परिचित थे। क्यों? क्योंकि जो हमको साक्ष्य प्राप्त हुए थे, सोना हमको कहाँ से प्राप्त हुआ था? मैंने अभी आपको बताया था कर्नाटक से, ठीक है, कर्नाटक से सोना प्राप्त हो गया था। और तांबा प्राप्त हुआ था मेरे को राजस्थान से, ठीक है, तो वहाँ इन चीज़ों से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं। और सीसा भी हमको राजस्थान से प्राप्त हुआ। तो जब हमको ये साक्ष्य मिल गए थे, जैसे कि सिंधु घाटी सभ्यता की जो अलग अलग जगह है वहाँ से, तो हम इन चीज़ों से ही अनुमान हमने लगाया कि जो है सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग थे वो किससे संबंधित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हड़प्पा कालीन सभ्यता के लोग किस धातु से अपरिचित नहीं थे? लोहे से अपरिचित नहीं थे, ठीक है, लोहे से वो अपरिचित नहीं थे। बाकी सोना, तांबा, ठीक है, सीसा, इन सारी चीज़ों से वे परिचित थे, लोहे से वो परिचित नहीं थे। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाता है। हड़प्पा सभ्यता से संबंधित राखी गढ़ी किस जिले में है? तो ये हिसार में है, ठीक है, कहाँ पे है भाई आपके? हिसार जिले में। उसके बाद चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किस धातु की जानकारी नहीं रखते थे? रिपीट हो गया है क्वेश्चन, ठीक है, लोहे से जानकारी, लोहे की जानकारी नहीं रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, दक्षिण एशिया में लहसुन की कली का प्राचीनतम साक्ष्य यहाँ पाया गया था जो परिपक्व हड़प्पा काल का था। तो परिपक्व हड़प्पा काल का था वो बालू, ठीक है, याद रखना आपको, बालू, बालू का था। और बालू गांव है एक हरियाणा के कैथल जिले का, तो ये भी आप याद रख सकते हो, ठीक है। तो ये लहसुन की कली का प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ मिला था? जो हड़प्पा काल का था तो वो बालू में मिला था। बालू एक गाँव है कैथल जिले हरियाणा का। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्न में से कौन सिंधु घाटी सभ्यता कहाँ है? एक बंदरगाह था तो लोथल, ठीक है, अभी बताया था लोथल गुजरात में स्थित है, ठीक है, और गुजरात अभी कहाँ पे? अहमदाबाद में। और लोथल को ही क्या कहा जाता है? मिनी हड़प्पा कहा जाता है, मिनी हड़प्पा था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्न में से कौन सिंधु घाटी सभ्यता कहाँ है? एक बंदरगाह। तो मैंने अभी बताया था आपको लोथल है, और लोथल कहाँ है? गुजरात में स्थित है, ठीक है, और गुजरात अभी अहमदाबाद में है। लोथल को मिनी हड़प्पा कहा जाता है और इसकी खुदाई सर्वप्रथम किसने की थी? इसकी सर्वप्रथम जो खुदाई की थी वो एस आर राव, ठीक है, एस आर राव के द्वारा की गई थी उन्नीस सौ चौवन में। तो ये डेट भी याद आप रख सकते हो, इसकी खुदाई की थी एस आर राव द्वारा उन्नीस सौ चौवन में की गई, ठीक है, याद रखना है। और यह एक ऐसा हड़प्पा स्थल है जहाँ गोदीवाड़ा के होने के संकेत हमको मिले थे। वर्तमान में एक कहाँ पे स्थित है? साबरमती नदी के किनारे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे, सिंधु घाटी सभ्यता में जो घर हैं वो किसके बने हुए हैं? तो वो ईंटों के बने हैं। किसके बने हैं? ईंटों के बने हैं। उसके बाद चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, <clears throat> निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता का एक प्राचीन शहर है? तो लोथल है, ठीक है। जो प्राचीन शहर रहेगा वो कौन सा रहेगा भाई? लोथल रहेगा। तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, मोहनजोदड़ो में मिली सबसे महत्वपूर्ण संरचना कौन सी है? तो विशाल स्नानघर जो है महत्वपूर्ण संरचना रहेगी। एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, ठीक है, मोहनजोदड़ो से तो विशाल स्नानघर से क्वेश्चन जरूर बनेगा। सिंधु सभ्यता में नृत्य करती हुई मूर्ति किस धातु की बनी होती है? तो ये कांस्य धातु की बनी होती है। सिंधु सभ्यता में जो नृत्य करती हुई जो मूर्तियां प्रदर्शित हैं, ठीक है, वो किस धातु की थी? तो वो कांस्य धातु की, ठीक है, याद रखना एग्जाम में पूछ लिया जा सकता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, सिंधु सभ्यता के किस स्थान पर अग्निवेदिका के प्रमाण मिले हैं? तो ये कालीबंगा से ये प्रमाण मिले हैं, ठीक है। उसके बाद चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, हड़प्पाकालीन सभ्यता का सबसे उत्तरी छोर पर स्थित माडा किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये चिनाब नदी के किनारे स्थित है, याद रखना है, ठीक है, चिनाब नदी के किनारे ये स्थित है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पाकालीन सभ्यता की सबसे विशाल इमारत कौन सी थी? तो ये अनागार थी, ठीक है, कौन सी थी? अनागार थी। उसके बाद आपका ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता में लिपि किस प्रकार से प्रयोग में लाई जाती थी? तो दाई से बाएं, ठीक है, इनकी जो लिपि थी वो दाई से बाएं के रूप में प्रयोग में लाई जाती थी। हड़प्पाकालीन सभ्यता की जो लिपि थी वो भाव चित्रात्मक थी, ठीक है, भाव चित्रात्मक थी और जिस जिसे अब तक सही रूप से पढ़ा नहीं जा सकता, अभी भी उसको सही रूप से पढ़ा नहीं जा सकता है, ये दाई से बाई ओर लिखी जाती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हड़प्पाकालीन सभ्यता के दौरान टोल की इकाई का माप क्या था? तो सोलह के अनुपात में था। हड़प्पाकालीन सभ्यता के दौरान व्यापार में सुगमता के लिए तोल की जो इकाई को निर्धारित की गई थी वो तोल की एक इकाई का अनुपात सोलह के अनुपात में था, ठीक है, जो एक इकाई होती थी वो सोलह के अनुपात में, इस तरह से वहाँ पे ये थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, सिंधु सभ्यता में व्यापार अन्य किस देश के साथ होता था? तो ईरान, ईरान के साथ होता था। उसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, अमरी संस्कृति का प्रारंभ प्रारंभ कहाँ पर हुआ? तो सिंधु, ठीक है, याद रखना आपको, अमरी संस्कृति का प्रारंभ कहाँ पर हुआ था? तो सिंधु में हुआ था। सिंध, सॉरी ये सिंधु नहीं है, सिंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, अमरी संस्कृति का प्रारंभ कहाँ पर हुआ? तो सिंध में हुआ था। ये सिंधु नहीं है, सिंध है, ठीक है, कहाँ पर हुआ था? ये सिंध में हुआ था। तो ये आज की वीडियो के आपके 25 क्वेश्चन थे और आज की वीडियो में हमने जो टॉपिक क्लियर किया है वो कौन सा टॉपिक है आपका? सिंधु घाटी हड़प्पाकालीन सभ्यता, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक में हम वैदिक सभ्यता करने वाले हैं, उसी तरह से महाजनपद काल, मगध काल, मौर्य साम्राज्य, ये सारे टॉपिक हम बहुत ही जल्दी कोशिश करेंगे और एक एक वीडियो में ही आपको प्रोवाइड कर दें, ठीक है, जिससे क्या है आपका क्विक रिवीजन हिस्ट्री का कंप्लीट हो जाए। तो मिलते हैं कल की वीडियो में, और चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। तब तक के लिए आप सभी को हमारी तरफ से जय हिंद।